दोस्तो हमारी चैनल घरेलू निसके को लाइक करें, कमेंट करें, सेर करें और हमारी चैनल को सबस्क्राइब कर न न भूलें दोस्तो संत्रे का जूस पीने में बहुती स्वाधिश लगता है लेकिन आपको बता दे कि यह स्वास्ते के लिए बहुत लाबकारी होता है असल में संत्रे का जूस कई जरूरी पोसक तत्यों से भरपूर होता है इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है जो सरीर में एक सकती साली एंटी ओक्सिडेंट की रूप में भी काम करता है इसके अलावा भी यह कई जरूरी विटामीन और मिनरल से भरपूर होता है वैसे तो संत्रे का जूस आप किसी भी मोसम में कर सकते हैं और हर मोसम में इसका सेवन करने से सरीर को कई फायदे मिलते हैं लेकिन आपको बता दे कि अगर आप ठंड के मोसम में इस जूस का सेवन करते हैं तो यह आपको सर्द्यों के दोरान होने वाली कई आम समस्याओं से दूर रखने और उनसे जल्द चुटकारा दिलाने में मदद करता है आईए जानते हैं सर्द्यों में संत्रे का जूस पीने के फायदों के बारे में इमिनिटी बढ़ाएं थंड के मोसम में सर्दी, खांसी, बुखार और कई अन्या वारल समस्याओं की चपेट में बहुत जल्दी आ जाते हैं लेकिन अगर आप रोज एक गिलाज संत्रे का जू सरीर को रखे हाइडरेट, ठंड के मोसम में लोग पानी बहुत कम पीते हैं इस दोरान सरीर में पानी की कमे से तवचा ड्राई पढ़ने लगती हैं और फटने लगती हैं दी हाइडरेशन के कारण लोग काफी ठकान और आलेस से भी महसूस करते हैं साथी कई बार चकर आने की समस्या भी देखने को मिलती हैं संत्रे कजूस पीने से आप एनरजेटिक महसूस करते हैं और हाइडरेट रहते हैं तवचा को रखे स्वस्त विटामिन सी से भरपूर संत्रे कजूस पीने से तवचा में कोलेजन प्रोटीन बढ़ाने में मदद मिलती हैं साथी यह बालों को बनाए मजबूत धन के मोसम में बालों के जड़ने की समस्या का सामना काफी करते हैं संत्रे कजूस पीने से शरीर में आईरन का आउसोसन बढ़ता है क्योंकि इसमें विटामिन सी मोजूद होता है रक्त में आईरन का इस तर बढ़ने से बलड़ सर्कुलेशन बालों के रोम को मजबूत बनाने उन्हें सुवस्त रखने और लंबाई बढ़ने में मदद मिलती है मास पेस्याओं की जखड़न दूर करता है संत्रे कजूस पीने से मास पेस्याओं की जखड़न और सूजन को कम करने में मदद मिलती है यह आपको मास पेस्याओं और जो दोस्तो आमतोर पर संत्रे का जूस सुभे या दोपैर के समय करना सबसे अच्छा माना चाता है लेकिन इसका सेवन करते समय इस बात का ध्यान रखे कि आपको कभी भी बोजन से तुरंत पहले या बाद में संत्रे का जूस नहीं पीना चाहिए क्योंकि इसे अपच और अन्य पेट समंदी समस्याएं देखने को मिल सकती है आप नास्ते में यलन्च से एक घंटा पहले इस जूस का सेवन कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइ करना ना भूलें